Hello, welcome to Ken Studies CAPF AC 2021 feedback topic में आज हम टॉपिक नंबर थ्री आपको प्रेजेंट कर रहे हैं। पिछले दो टॉपिक में हमने एसे कवर किया था, एसे का आ, हमने आपको आर्ट टॉपिक दिया था। अभी इस टॉपिक में हम आपको जो है टॉपिक नंबर थ्री दे रहे हैं, जिसमें हम आर्गुमेंट राइटिंग के बारे में आपको देंगे। देखो, ये टॉपिक्स मैं वो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से दे रहा हूं कि एक तो आपकी प्रैक्टिस होगी और दूसरा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी रिलेवेंट है। अब देखो, जो आपके फीडबैक सेशन में शामिल हैं, यानी कि जो भी क्लासेस सब्सक्राइब किए हुए हैं, जो फीडबैक सेशन को सब्सक्राइब किए हुए हैं, तो उनका तो मैं फीडबैक आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड कराऊंगा कि यस, कहाँ आप मिस्टेक कर रहे हो और कितने मार्क्स आप ऑलमोस्ट डिजर्व कर रहे हो और क्या चीज़ों को आपको कंसीडर करना चाहिए। तो ये उन कैंडिडेट्स के लिए है जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है उनके लिए भी ये चीज़ें हैं कि यस, ये टॉपिक रिलेवेंट है। देखो, सम टाइम जो भी टॉपिक होता है, मान के चलो कि एक बेसिक ब्रॉड में आप सपोज हंड्रेड टॉपिक कम से कम कवर कर लेते हो, तो ऑलमोस्ट जो है मोर और लेस सारी चीज़ों से आप अवेयर हो जाते हो। तो जितना भी है आप उसको ग्रेजुअली करते जाओ। एक दिन में ऐसा नहीं होगा कि आपको कहीं से नोट्स मिल जाएगा और वो चीज़ कर लोगे। आपने ऑलरेडी प्रीवियस ईयर का पेपर देखा हुआ है, एटलीस्ट इस ईयर का भी आप पेपर देखो, 2020 में जो आया हुआ था 2020 का पेपर भी आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि mere cramming of things will not work. आपको बहुत सारी चीज़ों को सिर्फ क्रैम करके नहीं कर सकते हो, क्योंकि you never know a lot of dimensions जो हैं वो डायमेंशन आपको कवर करने होते हैं। जितना ब्रॉड डायमेंशन आप कवर करोगे, जितनी अधिक चीज़ों के आप प्रैक्टिस करोगे, वो आपके लिए उतना ही फ़ायदा होगा। तो आज का हम जो टॉपिक देखते हैं कि write for and against for the given topic, इस टॉपिक पे जो है वो आपको लिखना है online classes can replace offline classes in near future. तो देखो, हमने ऑलरेडी आपको बोला जो कि जो भी आपका आर्गुमेंट राइटिंग होता है, तो आर्गुमेंट राइटिंग में हमें पॉजिटिव और निगेटिव नहीं देखना होता है। जब हम एसे लिखते हैं तो एसे का एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है कि यस, हम चीज़ों को आइदर इंट्रोड्यूस करें या फिर एक स्टोरी के फॉर्मेट में हम स्टार्ट करें, या तो उसके जो प्रॉब्लम है वो अराइज करें, उसके बाद हम सॉल्यूशन प्रोवाइड करें और कंक्लूजन विद पॉजिटिव नोट्स हमको प्रोवाइड करना होता है। जो आपका आर्गुमेंट राइटिंग है, आर्गुमेंट राइटिंग में हमें इस चीज से मतलब नहीं है कि उसके पॉजिटिव क्या है और निगेटिव क्या है, हमें फोर और अगेंस्ट के बारे में लिखना है। जैसे यहाँ है कि online classes can replace offline classes in near future, means यहाँ जब आप फोर लिखने लगते हो तो फोर का आप जब टॉपिक लिखते हो तो यह लिखोगे कि yes online classes can replace offline classes in near future, यानी कि इसके फेवर में लिखना है कि यस ये हो सकता है। लेकिन जब आप अगेंस्ट में लिखने लगते हो तो अगेंस्ट में जब आप लिखोगे तो ये होगा कि नहीं, आप अभी फिलहाल जो है नियर फ्यूचर में, अब देखो आप कहीं भी hundred to hundred years technology के ईरा में फाइव टेन इयर्स भी बहुत लंबा पीरियड होता है। आप जस्ट फाइव इयर्स बैक जाओ, फाइव इयर्स बैक जाओ, आप डेटा को थोड़ा थोड़ा बचा करके यूज करते थे कि एक जीबी डेटा लिए और पता चला कि एक महीने चलाना है। क्यों? क्योंकि फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड भी आपका टू थाउजेंड सिक्सटीन, टू थाउजेंड सिक्सटीन तक की बात बता रहा हूं कि थ्री हंड्रेड थर्टी एट रुपीज में मैंने वन जीबी डेटा खरीदा। आप लोग ऑलरेडी, आप लोग को भी ध्यान होगा। आज फोर फाइव इयर्स भी अभी नहीं पूरे कंप्लीट हुए हैं और आपका आज डेटा जो है कि ऑन एन एवरेज आपको कितने पड़ते हैं। सपोज आप 600 का लेते हो तो 600 में 100 प्लस जीबी आपको डेटा मिल रहा है, तो 600 का आप ले रहे हो, सपोज 84 डेज आपको मिल रहा है और 100 प्लस जीबी मिल रहा है। इसका मतलब क्या है, आपका ऑलमोस्ट फाइव रुपी पर जीबी पड़ा। तो कहाँ three hundred thirty eight rupee पर जीबी और आज five hundred rupee, sorry five rupee पर जीबी, बहुत ज़्यादा कम हुआ, ड्रास्टिकली कम हुआ। तो सेम सिचुएशन की टेक्नोलॉजी में नेक्स्ट फाइव इयर्स में क्या होगा, अभी हम फाइव जी, अभी फोर जी यूज कर रहे हैं, फाइव जी अब डिफरेंट कंट्री में लॉन्च हो गया है। इंडिया रोल आउट करने के लिए फाइव जी तैयार बैठ रहा है, कोशिश कर रहा जारी है, किसी भी टाइम अब प्रॉपर आपके हाथ में भी आ जाएगा। डिवाइसेस अब जो हैं फाइव जी इनेबल्ड बन रहे हैं। तो ये टेक्नोलॉजी के एज में चेंजेस जो है बहुत आसान होता है, बहुत रैपिड होता है, इन द सेंस कह रहे हैं रैपिड होता है, आसान नहीं, रैपिड होता है और उसका प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हो। ए लॉट ऑफ टाइम होता है ना, जो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बिलोंग करते हैं, जो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र से पावर यूजर हैं, वो भी नहीं कर सकते हैं। इनफैक्ट बिल गेट्स, आप में से हर कोई उनका नाम जानते हो, उन्होंने आज जो छोड़ दो, आज से ट्वेंटी इयर्स पहले हुआ था, जो ट्वेंटी इयर्स पहले जो चीज आप देख रहे थे आज ऑब्सोलेट आपको नजर आ रहा है। लेकिन बिल गेट्स ने कभी नहीं सोचा था कि ये चीजें हो सकती है। तो टेक्नोलॉजी के एज में सब कुछ भी पॉसिबल है और जो चेंजेज हैं काफी रैपिड है। तो इस क्षेत्र में हो सकता है। इनफैक्ट ऑनलाइन का देखो पेनिट्रेशन बढ़ता जा रहा है, खास करके कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक ने इसमें जो है कहते हैं ना कि आग में घी का काम किया, उसने इस चीज को पेस को और बढ़ाया। तो online classes can replace offline classes in near future. तो बोलो यस। अब उसके रीजन्स है, उसके रीजन्स क्या-क्या हैं ये आपको प्रेजेंट करना है। तो जब आप फोर में प्रेजेंट करते हो तो online classes can replace offline classes in near future. तो अब इसमें जब आप फोर में प्रेजेंट करते हो तो फोर में क्या लिखोगे कि यस इट कैन बी, तो इट कैन बी.
अब इसके आपको रीजन देना है, तो रीजन क्या है आज के डेट में? एक तो है कि टेक्नोलॉजी की इनेबल अवेलेबिलिटी है वो ऑलमोस्ट सबके पास है। फिर उसके बाद जो है ये आपका जो टाइम और स्पेस ये कांस्टेंट नहीं है, टाइम कांस्टेंट इसमें नहीं है। देखो अब ये चीजें रहोगे, टाइम एंड स्पेस कांस्टेंट खत्म हो गया है। अब जस्ट सोचो कि सपोज मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो ये ऑनलाइन मैं रिकॉर्ड करके आपको प्रेजेंट कर रहा हूं। जस्ट सोचो कि मैं ये क्लास पढ़ाते हुए रहता कहीं भी क्लासरूम में, तो जो कैंडिडेट उस टाइम में अब अवेलेबल होते, क्लास में अवेलेबल होते, तो वही उस चीज़ का लाभ उठा पाते, उसी चीज़ को देख पाते। अब लेकिन ये सपोज मैं रिकॉर्ड करके आपको ऑनलाइन के फॉर्म में इसको प्रेजेंट कर रहा हूं, तो कोई उस पार्टिकुलर टाइम में उपलब्ध नहीं है जिस समय मैंने जस्ट अपलोड किया, तो या फिर जस्ट इमेजिन करो कि वन टाइम लाइव चलता और उसको मैं हटा देता तो शायद भी दिक्कत होता। लेकिन एक तरह से ये ऑनलाइन चीजें यदि चल रही है तो टाइम का कांस्टेंट नहीं है कि मान के चलो उस टाइम नहीं किसी और टाइम उसे उपलब्धता है, उसकी टाइम की उपलब्धता, तो उस समय देख सकता है। स्पेस कांस्टेंट कि आपको क्लासरूम जाने की जरूरत नहीं है, आप ये हो सकते हो, घर पे बैठ करके देख सकते हो। फिर उसके बाद जो भी है कि कहीं भी जो है कि मोर पीपल को ऑनलाइन के थ्रू कैटर किया जा सकता है। यदि फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को उसको कांस्टेंट करता है, सपोज 50 स्टूडेंट्स का क्लासरूम है तो उसको क्या है, आप 100 को उसमें नहीं बिठा सकते हो, खास करके जैसे कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन में तो अभी आज से भी हाफ कैपेसिटी के लिए बोला जा रहा है, तो आप उस चीज़ को नहीं कर सकते हो, आप उसमें कम बैठाना होगा। लेकिन ऑनलाइन में क्या है कि इस वीडियो को एक देखो या एक हज़ार देखो या एक लाख देखो या एक करोड़ देखो, एक वन मिलियन देखो, बिलियन देखो, कोई फर्क नहीं पड़ता है उस चीज़ के लिए। ये आपके पास स्प्रेड है। तो ऑनलाइन का स्प्रेड ज़्यादा है, बेस्ट फैकल्टी आप हायर कर सकते हो, बेस्ट फैकल्टी से आप पढ़ सकते हो। ऑफलाइन में क्या होता है, उसके कॉन्स्ट्रेंट होते हैं कि सपोज जस्ट इमेजिन करो कि थोड़ी देर के लिए आई आई टीज़ हैं, आई आई टीज़ पहले ऑन कैंपस सिर्फ एजुकेशन प्रोवाइड करवाते थे, तो क्या है कि जितने लोग एस आई I T में क्वालिफाई हुए वही तो वहाँ पढ़ सकते थे, उनके प्रोफेसर से वही स्टूडेंट पढ़ सकते थे। लेकिन आज के डेट में सपोज एन पी टी एल है या फिर अभी आई I T जो एन पी टी एल है वो गेट का तैयारी फ्री में प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, तो उसमें क्या है कि आई I T के बेस्ट फैकल्टी से हर कोई पढ़ सकता है, हर कोई उस एजुकेशन प्राप्त कर सकता है, तो उसमें टाइम कॉन्स्ट्रेंट और स्पेस कॉन्स्ट्रेंट नहीं है। फिर उसके बाद जो है in long term relatively cheaper है, लॉन्ग टर्म में रिलेटिवली चीपर है।
अब जस्ट ये सोचो कि हाँ, वन टाइम आपको लैपटॉप चाहिए, मान के चलो मोबाइल फ़ोन चाहिए या फिर इंटरनेट कनेक्शन चाहिए। तो सपोज मोबाइल फ़ोन खरीदा, लैपटॉप खरीदा, तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट है इन लॉन्ग टर्म, लेकिन यदि है वो रिलेटिवली चीपर है। फिर उसके बाद है कि स्टोरेज, इजी स्टोरेज वगैरह है, तो ये सारी चीज़ें हाई रीच है, अधिक रीच, अधिक लोगों तक रीच किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें, तो ये आपका नियर फ्यूचर में। फिर उसके बाद नीचे no need to carry books, books carry करने की जरूरत नहीं है। आप वन सिटी से डिफरेंट सिटी में चले गए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ऑनलाइन तो कहीं से भी अटेंड कर सकते हैं। लेकिन यदि आपने फिजिकल क्लासेस अटेंड करा हुआ है, फिजिकल क्लासेस को ज्वाइन करा हुआ है, तो you have to be present in that city in that particular time. Suppose six month का कोर्स है तो you have to be present for whole six month in that place only. But here it is not the requirement, a specific requirement is not there कि you should be present only in that place. तो आप you can move from one place to other place, this is the liberty. But in offline this is not the liberty. So it is about four. Now we come to against part. So in against, against you have to go in other direction. In against you have to go in other way round, कि other way round की it is not possible. आपका जो है लॉट ऑफ थिंग्स है कि जो अभी भी, एक तो है have, haves and have not, एक जो है हैव एंड हैव नॉट, तो उसमें क्या होता है कि एक जो है पावर यूजर है और एक आपके जो है कि पावर यूजर नहीं है। तो जिनके पास टेक्नोलॉजी की प्रॉपर अवेलेबिलिटी है उनके पास एडवांटेज होता है, और जो जिनके पास नहीं है तो उनके पास एडवांटेज। और उसके बाद देखो कि इक्वल अभी पेनिट्रेशन, इंटरनेट वगैरह के पेनिट्रेशन अभी हर जगह नहीं है, जैसे रूरल अर्बन डिवीजन अभी भी है, तो अभी भी इंटरनेट पेनिट्रेशन जो है बहुत सारे रूरल एरिया में नहीं है। A lot of internet connectivity issue is still there and near future में अभी इतनी आसानी से uh, इस चीज़ को नहीं हो सकता है। तो जब तक कंप्लीट, अब देखो ए लॉट ऑफ टाइम होता है जब आप कभी-कभी वीडियो देखते हो तो कभी स्लो, uh, कभी फास्ट, ये सारी चीज़ें। अब वो बहुत बार क्या होता है इंटरनेट के स्पीड पे, जैसे वीडियो रिकॉर्डिंग ही मैं करता हूँ तो उसमें समटाइम प्रॉब्लम क्यों आता है, इंटरनेट के कनेक्टिविटी के कारण। जब बहुत बार होता है ना कि आप लोगों में से बहुत का शिकायत रहता है कि वॉइस बहुत फ्लक्चुएट होता है, तो ये लॉट ऑफ टाइम जो होता है इंटरनेट कनेक्टिविटी, क्योंकि मैं ये जो भी रिकॉर्ड करता हूँ तो वो इंटरनेट इसमें कनेक्शन होता है उस ड्यूरेशन में, उसमें मैं रिकॉर्ड करता हूँ, तो उस रिकॉर्ड करने के लिए इंटरनेट की प्रॉपर कनेक्टिविटी चाहिए। अब जिस समय यदि इंटरनेट में इशू होता है तो उसमें वॉइस में फ्लक्चुएशन बहुत सारी चीज़ें आती है। अब देखो यदि फेस टू फेस बंदा होता है तो फेस टू फेस होता है तो उसमें तो ये प्रॉब्लम नहीं होता है कि ये कनेक्टिविटी सपोज ये पहुंच रहा है आपके पास सारे के सारे।
फिर फिजिकल इंटरेक्शन इज़ नेसेसरी. अब वो फिजिकल इंटरेक्शन जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। अब देखो, चूंकि हमने ऑनलाइन क्लासेस के बारे में दिया है तो हमने ये नहीं दिया है कि आपका जो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट और मैनेजमेंट ग्रेजुएट और फिर आप हायर लेवल, ये मैं शुरू से ही है ना, एक बच्चे हैं, मान के चलो कि स्मॉल किड्स हैं, तो उनको भी ज़रूरत होती है, उनको भी है education, primary education, secondary education, सारे एजुकेशन में ज़रूरत होती है। तो हर कोई जो है कि उस चीज़ को वह कैटर नहीं कर पाता है, तो इस वजह से जो है फिजिकल इंटरेक्शन जरूरी चाहिए। फिर उसके बाद जब आप ऑनलाइन में ये रहते हो तो उसमें फिजिकल इंटरेक्शन नहीं होता, तो एक जो कम्युनिकेशन होता है, सोशल कम्युनिकेशन, जो नॉर्म्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें सीखना, तो जो फिजिकल इंटरेक्शन एक्चुअल में जब आप वर्क करोगे तो किसी इन्वायरमेंट में, कल्चर में करते हो, तो वो इंटरेक्शन नहीं हो पाता। यहाँ ये सिर्फ मत समझना कि जो हम online classes can replace offline classes in near future, तो ये सिर्फ नहीं है कि हमारा जो coaching and all higher education के प्रिपरेशन के, ये आपका प्राइमरी से लेकर के अपर यूनिवर्सिटी लेवल सारे एजुकेशन शामिल है। तो अब जस्ट एक ये सोचो कि एक किड है, एक बच्चा है, उसे आप कभी भी सब हमेशा ऑनलाइन ही देते हो तो वो इंटरेक्शन नहीं कर पाता है। तो ये अगेंस्ट में आपको ये चीज़ को कवर करना है, ठीक है। तो जो भी आप सब्सक्राइबर हो, जो आप इस कोर्स के सब्सक्राइबर हो, इसके सब्सक्राइबर हो, वो लिखो, और जो सब्सक्राइबर नहीं हो तो या तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, यदि नहीं कर सकते हो तो आप अपने किसी सीनियर को, किसी फ्रेंड को, या फिर जो कोई एग्जाम दे चुके हैं, आपके संपर्क में जो भी हैं, जो आपको फीडबैक प्रोवाइड करवा सकते हैं, वो उनको लिख करके दो। मैं हमेशा ये बोलता हूँ ना कि आपका at the end of the day आपको समझने से मतलब है, आपको चीज़ों को जानने से आपका फ़ायदा। ये ज़रूरी नहीं है कि आप कहीं सब्सक्राइब करो, यदि कहीं आपके कोई फ्रेंड सीनियर यदि ये सुविधा प्रोवाइड करवा रहे हैं कि यस तुम मेरे पास लिख करके भेजो, मैं तुम्हें फीडबैक दे दूंगा ये सारी, तो आप उनका हेल्प लो, लेकिन आप लिखने का ये जारी रखो, ठीक है। जिनका भी कुछ भी इशू है, क्वेश्चन क्यूरी है, तो हमें WhatsApp number eight five two seven one four six four nine eight पे संपर्क कर सकते हो, या Telegram number seven four zero four nine zero nine six six nine. और जिन्हें CAPF AC twenty twenty one का टेस्ट देना है वो केन Studies पे जाकर दे सकते हैं। Okay, thank you.